ओम शान्ति अभी हम सुनेंगे बाबा के 25 सप्टम्बर के साकार महावा के आज की मुरली के मुख्य बिंदू मीठे बच्चे तुमारा अभी इश्वरिय न्यू बलड है तुम्हें बड़ी मस्ती में भाशन करना चाहिए बाबा ओर हे का भी तमारा इश्वरिय न्यू बलड है जएे नशे से भाशन करना है plein मस्ती में बाबाने हैं नाचे वावा में द रहान भी होते हैं स्कूल고led के सुडेंट्स होते हैं वह भी नήू बलड कह लातने बाबा ने कहा भूके वलм्हें रहते हुश में नहीं देकिन बाबन का यहां हमारा न्यूबलर जो है वो सकारत्मक भाव में बाबा कह रहे हैं कि हमें मस्ती से भाशन करना है मंगुच्छा रहे इस शुरिय नशा रहे प्रशन तुम्हें अपनी एम ऑब्जेक्ट का नशा सथाई बना रहे उसके लिए कौन सी युक्ति अपनाओ तर अपना राजाई पास्पोर्ट निकाल कर रखो नीचे सधारण चितर उपर राजाई पोशाक से सजा सजाया और उसके उपर शुरिय बाबा तो एम ऑब्जेक्ट की समरिती रहेगी बाबा आज बहुत अच्छी युक्ति बता रहे हैं एम अब्जेक्ट का स्थाई नशा रखने की अपना राजाई पोशाक वाला पास्पोर्ट साइज पोटो बनाए तो बाबा निका ऊपर में शुब बाबा फिर राजाई पोशाक का चितर नीचे सधारण चितर हो तो ब अब मारा यह पास्पोर्ट तो कैंसल हो जाएगा हम स्वरग में जा नहीं सकेंगे गीत हैं रात के राही ठक मत जाना सुबह की मंजिल दूर नहीं ओम शांती बच्चों ने तो इस गीत का अर्थ समझा अब भक्ति मारके घोर अंधियारे की रात पूरी हुई बच्चे जा सकता यहां बैठे हैं हमारी एम अब्जेक्ट है मनुष्य से देवता बनने की जैसे सन्यासी लोग कहते हैं कि तुम अपने को भैस समझो तो वह रूप हो जाएंगे वह भक्ति मारक के द्रश्टांत हैं जैसे यह भी एक द्रश्टांत है ना कि राम ने बंदरों की सेना ल हम सो देवी देवता डबल शिर्टाज बनेंगे जैसे स्कूल में पढ़ते हैं तो कहेंगे यह पढ़कर डॉक्टर बनूंगा इंजिनियर बनूंगा तुम जानते हो हम इस पढ़ाई से सो देवी देवता बन रहे हैं अब अने का यह सदा समरिती रहे हम इस पढ़ाई से देवी देवता बन रहे हैं यह शरीर छोडेंगे और हमारे सिर पर ताज होगा यह तो बहुत गंदी शिची दुनिया है नई दुनिया बड़ी फरस्ट क्लास दुनिया पुरानी दुनिया बिलकुल ही अब अगर अब नई की है हमको विशव का मालिक बनाने वाला जरूर विशवकार चैता होगा दूसरा कोई पढ़ा ना सके शुब बाबा ही हमको पढ़ा कर राज योग सिखलाते हैं तुम ब्रहामन तो हो ही जाते हो हम देवता बन रहे हैं नशा रहता है मैं यह बन रहा हूं पहले हम कल यूग नरक में थे असुर और देवता में कितना फरक है देवताएं कितने पवित्तर हैं यहां कितने पतित मनुश्य हैं अब निकासत यूग में देवताएं कितने पवित्तर होते और यहां कितने पतित हैं हम शिबाबा की मत पर चल रहे हैं परमात्मा की मत से ही हम स्रेष्ट बनते हैं जिनकी तकदीर में होगा ज्ञान भी उनकी ही बुद्धी में बैठेगा नहीं तो कुछ भी नहीं समझेंगे जब समझेंगे तब तो खुद ही मदद करने लग पड़ेंगे जिनको ग्यान की समझ मिल जाते तो वो बाबा के मददगार बन जाते हैं बचों को पढ़ाई का बहुत नशा रहना चाहिए यह बड़ी उच पढ़ाई है परंतु माया बड़ी अगेस्ट है तुम जाते हो हम यह पढ़ाई पढ़ते हैं जिससे हमारे सिर पर डबल ताज होगा बबन का यह नशा रहे हम ऐसी पढ़ाई पढ़ रहे हैं इस पढ़ाई को पढ़ने से हम डबल ताज धारी देवी देपता बनेंगे यह नशा हो भविश्य चनम जनमांतर हम डबल ताजधारी बनेंगे तो उसके लिए फिर ऐसा पुरुशारत करना चाहिए इनको कहा जाता है राज योग कितना बंडर है गीता में भी भगवालू वाच है कि मैं तुमको राज योग सिखला कर राजाओं का राजा बनाता हूँ तो बच्चों को कितना नशा रहना जाए क्या नशा रहना चाईए कि भगवान और शक्तिवान तुम बा आलमायटी अथोटी हमें पढ़ा कर गो राजाओं का राजा बना रहे हैं हम राजयोग सीख कर डबल सिर्ताज धारी देपता बन रहे हैं शिब बाबा से हम राजयोग सीख कर क्या बन रहे हैं डबल सिर्ताज धारी देपता चितर रखा हुगा कोई भी पूछेंगे तो तुम बता सकेंगे हमको सिखाने वाला है शिब बाबा चितर देख बच्चों को नशा चड़ेगा बत्ती मारग में बाबा नारायन का चितर रखता सा ब्रमा बाबा पॉकेट में भी रहता था तुम भी अपना फोटो रख दो तो याद रहेगा बाबन का नराजाई पोशाक वाला सधारण जी फोटो रखो अपनी जेब में रखो चितर याद रहेगा हम सो देवी देवता बन रहे हैं बाब को याद करने का उपाए ढूडना चाहिए बाबा रोज नई नई युक्तियां बताते हैं कभी बाबा कहतें चितरों के सामने जाकर बैठ जाओ अपना aim of object देखो बाब नई युक्तियां बताते हैं बाब की या हाट फेल हो जाएगी कि हम अब देवता कैसे बनेंगे बाबा तो बहुत युक्तियां बताते परंतु कोई विश्वास भी रखे ना विकार का नशा आता है तो समझते हैं इस हिसाब से हम राजाओं का राजा डबल ताजधारी कैसे बनेंगे पुरुशारत करना चाहिए ना बाबा समझाते हैं कि ऐसी ऐसी सुन्दर युक्तियां रचो अपने को आगे बढ़ाने के लिए और सब को समझाते रहो तुम बच्चे यह पढ़ाई पढ़ते ही हो उंच पद पाने के लिए मनुष्य समझते थोड़े ही हैं कि हम नरकवासी हैं क्योंकि पत्थर बुद्धी हैं अभी तुम पत्थर बुद्धी से पारस बुद्धी बन रहे हो तकदीर में होगा तो जट समझेगा नहीं तो कितना भी माथा मारो बुद्धी में बैठे गई नहीं बाप को ही नहीं जानते तो नास्तिक हैं अर्थात निधन के हैं धनी का बनना चाहिए ना जबकि इश्व बाबा के बच्चे हैं यहां जिनको ग्ञान है वह अपने बच्चों को भी विकारों से बचाते रहेंगे तुम जानते हो यहां विकारों से बचाया जाता है कन्याओं को तो पहले बचाना से यह मा बाप तो जैसे विकार में धक्का देते हैं तो बाबा के रहे हैं गीता में भी लिखा हुआ है बगवान को ही सब का उध्धार करना है सादू संतों का भी उध्धार शुबाबा को ही करना है एक ही भगवान बाप अकर सब का उध्धार करते हैं तो बच्चों को बड़ा शौक होना चाहिए सर्विस का बड़ा शौक होना चाहिए नशा काइम रखना चाहिए हम इतने उंच बाप के बच्चे हैं इतनी उंच पढ़ाई पढ़ रहे हैं हमें डबल ता इधारी देवता बन रहे हैं जे नशा काइम रखना चाहिए हम अपनी हम जिन्स को उठाना चाहिए हमें जो अपनी हमजिन्स को उठाना चाहिए गाया भी जाता है गुरु माता माता गुरु कब होगी तो तुम जानते हूं गुरु का सिल्सला अभी चलता है माताओं पर बाप अकर ग्यान का कलश रखते हैं अपने को सदैव हर्शित मुख रहने के लिए बहुत अचि अचियुक्तियां बाप बताते हंb थी बाबना रखनी चाहिए भाबना र्खनी चाहिए बाबने कहा तो अच्छी युकतिय तो बाबा बतते हैं महाँ न रहित अगर किस की तकदीर डिल्ख करें बाबा तो तद्वीर बताते हैं सदसदा सफल होती है राजधानी स्थापन हो जाएगी, विनाश भी महा भारी महा भारत लडाई दुमारा हो नहीं है, आगे चल तुम भी जोर भरेंगे, तो सब आएगे, अभी नहीं समझेगे, अंत में बाबानी का अन्यात्मा अभी नहीं आती, अंत में आएगी लडाई सामने खड़ी है, नह तो उनकी राजाई उड़ जाए, बाबानी का दूसरे धरम की आतमे हैं, वो भी अभी नहीं आती है, और धर्मों की आतमें, तो अंत में सब आएगे, तुमारे पास चित्र बहुत अच्छे है, यह सदगति अर्थात सुख धाम, यह मुक्ति धाम, बाबानी का चित्रों से पिर साकारी दुनिया का भी समझाते हैं, यह सदगति अर्थात सुख धाम, यह मुक्ति धाम, बुद्धी भी कहती हैं, हम आतमें निर्वान धाम में रहती हैं, जहां से फिर टौकी में आते हैं, तो बाबा कहते हैं, मैं आया हूँ, कलप बाद, फिर आऊंगा, भारत ही प जार वर्ष पहले, भारत पहराड आई था, अब नहीं है, अब आप फिर हम को स्वर्गवासी बना रहे हैं, नरक का बिनाश हो जाएगा, यह भी समझ चाहिए ना, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे, बच्चों परती, मात, पिता, बाप, दादा का, याद, प्यार, और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को, नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप दादा को, नमस्ते जी, नमस्ते जी, थदा रहेंगे, हस्ते जी, वा, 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 शुक्रिया, वा, शुक्रिया, वा, शुक्रिया, वा, शुक्रिया को सच्चा मान देना है दिखावे के लिए किसी का मान नहीं लेकिन सबको सच्चा मान देना दिखावे के मान को बाबा लंगडा मान अगया नंगडामान नहीं, सत्युगी राजधानी में उच्पद पाने के लिए तद्बीर करनी है, उच्पद पाने के लिए पुर्शारत करना है, दूसरा है, आत्तम अभीमानी बनने की मेनत करनी है, मानव मत छोड एक की शिरीमत पर चलना है, पढ़ाई के नशे में रहना है, रिगार्ड देने का रिकोर्ड ठीक रख, खुशी का महाधान करने वाले पुन्य आत्मा भग, एक दो को रिगार्ड देने का रिकोर्ड रखना है, तो खुशी का महाधान करने वाले पुन्य आत्मा, जब हम किसी का रिगार्ड करेंगे, चाहिए वो छोटा है, चाहिए बड़ा है, तो उसको खुशी तो होगी ना, यात्मा मिरा इतना रखती है व्यासिद भाबन के वेग पुन्य कSTEश्ट पार्तमान समय चाहरों और रिगार्ड देने का रिकॉर्ड ठीक ऑवश्यक्ता है यही रिकॉर्ड और अजर हम अनेकों को रिगॉर्ड व 20 दीते इंए अनेक आत्माओं हम संबांन करते चोटे बड़े सब का तो सब के मुख से यह आवाज जरूर निकलेगा कि यह सब को रिगार देते हैं वाबने का यह रिगार का रिकोर्ड बजेगा रिगार देना और रिगार लेना चोटे को भी रिगार दो और बड़े को भी रिगार दो यह रिगार का रिकोर्ड अभी नि तब खुशी का दान करने वाले महादानी पुन्य आत्मा बनेंगे जब हम रिगार्ड देंगे तब ही बावेन का महादानी और पुन्य आत्मा बनेंगे खुशी का करेंगे किसी को रिगार्ड दे कर खुश कर देना यह बड़े से बड़ा पुन्य का काम है किसी को रिगार्ड दे कर खुश करना तो यह सीवा है स्लोगन है हर घड़ी को अंतिम घड़ी समझ कर चलो तो ever ready रहेंगे हर घड़ी को अंतिम घड़ी समझना है ओम शांती ओम शांत